हेलो गाइस, आप देख रहे हैं VMK technical power और मैं आपका दोस्त विजय वर्मा। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं इस Arduino UNO board को, तो हम इसे कैसे बना सकते हैं चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम एक GCB board लेते हैं, फिर उसके बाद हम एक 28 पिन का IC base लेते हैं और फिर इसी GCB में उसे फिक्स कर देते हैं और उसके पीछे की साइड हम इन सभी पिन्स में सोल्डरिंग कर देंगे। अब हम इन सभी में सोल्डरिंग करेंगे। अब इन सभी में हमने सोल्डरिंग करके इसको फिक्स कर दिया है GCB में। अब इसके बाद हम इसमें सभी कंपोनेंट को फिक्स कर देंगे और चार्जिंग के लिए इसमें हम इस फीमेल जैक को कनेक्ट कर देंगे। और फिर हम एक USB port लेते हैं, इसमें 4 पिन हैं, एक VCC, एक ग्राउंड और एक D+ और एक D-। और एक हम एक स्विच लेते हैं रीसेट करने के लिए सर्किट को। अब हम पहले इस चार्जिंग पिन को इसमें फिक्स कर देते हैं, फिर इसके बाद हम इस USB को भी इसमें फिक्स कर देंगे GCB में। फिर एक रीसेट बटन को भी इसमें कनेक्ट कर देंगे GCB में। अब हम इस स्विच में सोल्डरिंग कर देते हैं और इसे GCB में फिक्स कर देते हैं और USB की चारों पिन में भी सोल्डरिंग कर देते हैं और चार्जिंग के फीमेल जैक में भी हम दोनों पॉइंट में सोल्डरिंग कर देते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। इस तरह ये सभी कंपोनेंट GCB में फिक्स हो जाते हैं। इसके बाद हम इस 7805 रेगुलेटेड IC को इस GCB में कनेक्ट करेंगे। फिर इस सर्किट के जैसे ही हम इस रेगुलेटेड IC में कनेक्शन कर देते हैं।
इसके बाद हम कुछ फीमेल हेडर पिन्स लेते हैं और इन्हें इस जीसीबी बोर्ड में कनेक्ट करेंगे। हम इस सर्किट के जैसे ही इन सभी कंपोनेंट के कनेक्शन करेंगे। इसके बाद हम आईसी की एनालॉग पिन को हम इस फीमेल हेडर के 6 पिन से कनेक्ट कर देंगे उसी सीरियल में, जिस सीरियल में आईसी में एनालॉग पिन होती हैं। पहले हम सभी हेडर पिन्स को इस जीसीबी बोर्ड में कनेक्ट कर देते हैं, फिर हम सर्किट को देखकर ही सभी कंपोनेंट के कनेक्शन करेंगे। हमने सभी हेडर पिन्स को सोल्डरिंग करके जीसीबी में फिक्स कर दिया है। अब हम सर्किट को देखकर सभी हेडर पिन्स के कनेक्शन आईसी से कर देंगे।
अभी हमारे सर्किट के ज़्यादातर कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अब हम रीसेट स्विच के एक टर्मिनल को आईसी की पिन नंबर 1 के साथ कनेक्ट कर देंगे। फिर हम रीसेट स्विच के दूसरे टर्मिनल के कनेक्शन ग्राउंड से करेंगे। फिर हम इन तीनों पिन्स को एक साथ कनेक्ट करके ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे। फिर हम एक और हेडर पिन्स का कनेक्शन VCC से करेंगे। फिर बचे हुए एक हेडर पिन का कनेक्शन हम चार्जिंग की VCC pin से कर देंगे। फिर हम एक क्रिस्टल ऑसिलेटर लेते हैं 16 मेगाहर्ट्ज़ का और इसे IC की पिन 9 और 10 के साथ कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम 22 पिकोफैरेड के दो कैपेसिटर लेते हैं और इनके एक एक टर्मिनल को IC की पिन 9 और 10 से कनेक्ट कर देते हैं और इनके एक एक बचे हुए पॉइंट को हम एक साथ कनेक्ट करके ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे। इस पिन को हमने गलत जगह कनेक्ट कर दिया है, उसके एक ऊपर पॉइंट आगे हम इसे हटाकर कनेक्ट कर देंगे। अब हमने इसे सही जगह कनेक्ट कर दिया है और इन दोनों को एक साथ कनेक्ट कर दिया है आपस में।
फिर हम दोनों कैपेसिटर के बचे हुए टर्मिनल्स को ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे और हम पिन नंबर 13 की एक ऊपर वाली हेडर पिन्स को भी हम ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे। अब हम एक LED bulb को भी इसमें कनेक्ट करेंगे। LED के पॉजिटिव पॉइंट को हम IC की पिन नंबर 13 से कनेक्ट करेंगे और LED के नेगेटिव में हम 220 ओम के रेजिस्टेंस का एक टर्मिनल कनेक्ट कर देंगे और फिर रेजिस्टेंस के दूसरे टर्मिनल को हम ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर देंगे। फिर हम एक 10 किलो ओम का एक रेजिस्टेंस लेते हैं, उसके एक टर्मिनल को हम IC की रीसेट पिन से कनेक्ट कर देते हैं और इसके दूसरे टर्मिनल को हम पॉजिटिव पॉइंट यानी VCC से कनेक्ट कर देंगे। फिर USB की ग्राउंड पिन को हम चार्जिंग की नेगेटिव पॉइंट से कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम USB की पॉजिटिव पिन को चार्जिंग की VCC pin से कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम एक 3.3 वोल्ट का जीनर डायोड लेते हैं और इसके पॉजिटिव टर्मिनल को हम चार्जिंग की ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर देते हैं और इसके नेगेटिव टर्मिनल को हम USB की D positive pin से कनेक्ट कर देंगे। ये हमने कनेक्ट कर दिया है। फिर हम एक और जीनर डायोड लेते हैं 3.3 वोल्ट का और इसकी पॉजिटिव टर्मिनल को हम चार्जिंग की ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर देते हैं और इसके नेगेटिव पॉइंट को हम USB की D negative pin से कनेक्ट कर देते हैं। फिर इसके बाद हम 68 ओम का एक रेजिस्टेंस लेते हैं, इसे भी हम GCB में फिक्स कर देंगे। फिर हम 2.2 किलो ओम का एक और रेजिस्टेंस लेते हैं, इसे भी हम GCB में फिक्स कर देंगे। फिर हम इन दोनों के एक एक टर्मिनल को एक साथ कनेक्ट करके USB की D negative pin से कनेक्ट कर देते हैं।
फिर हम 2.2 किलो ओम के रेजिस्टेंस के बचे हुए एक टर्मिनल को IC की पिन नंबर 5 के साथ कनेक्ट कर देते हैं और 68 ओम के रेजिस्टेंस के बचे हुए दूसरे टर्मिनल को हम IC की D4 pin से कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम 68 ओम के एक और रेजिस्टेंस को लेते हैं और इसके एक टर्मिनल को हम USB की D positive pin से कनेक्ट कर देंगे और इसके दूसरे टर्मिनल को हम IC की D2 pin से कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद हम एक वायर लेते हैं, उसे हम IC की पिन नंबर 8 के साथ कनेक्ट करके चार्जिंग पिन के ग्राउंड से कनेक्ट कर देते हैं। फिर हम एक वायर और लेते हैं, उसे हम IC की पिन नंबर 7 के साथ कनेक्ट करके 7805 रेगुलेटेड IC की आउटपुट पिन में कनेक्ट कर देते हैं। अब हम इस सर्किट की टेस्टिंग करेंगे। इसके लिए हम इसे एक OTG cable से कनेक्ट करके अपने लैपटॉप या PC से कनेक्ट कर लेंगे। फिर हम उस सोर्स कोड को ओपन करेंगे जिसे हमें इसमें अपलोड करना है। उसे पहले वेरीफाई कर लेते हैं। अब हम इसे अपलोड कर देंगे। इसमें एक एरर दिखा रहा है ये, तो फिर हम टूल्स में जाकर पोर्ट चेक कर लेते हैं। अभी यहाँ पर कोई पोर्ट शो नहीं कर रहा है। फिर हम जाएंगे अब डिवाइस मैनेजर में, तो हम कंट्रोल पैनल में टाइप करेंगे डिवाइस मैनेजर। फिर हम डिवाइस मैनेजर में जाएंगे। फिर इसके बाद हम यूनिवर्सल सीरियल बस कंट्रोलर में चेक करेंगे। यहाँ पर कोई भी अननोन USB नहीं है अभी। तो फिर हम इन सभी को कट करके अब आर्डिनो बोर्ड को निकाल लेते हैं। अब हम इसके USB के कनेक्शन को चेंज करेंगे। अब हम जैसे इस USB के कनेक्शन इस सर्किट में हैं वैसे ही हम कर देंगे। तो हम USB के पहले के कनेक्शन को निकाल लेते हैं।
फिर हम 2.2 किलो ओम के रेजिस्टेंस के दूसरे टर्मिनल को 7805 IC के आउटपुट पिन में कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद हम 68 ओम के रेजिस्टेंस के दूसरे टर्मिनल को IC की पिन RX से कनेक्ट कर देंगे। अब हम फिर से इस सर्किट की टेस्टिंग करेंगे। अब इसके लिए हम इसे OTG cable से कनेक्ट करके फिर से अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेते हैं। फिर हम उसी कोड को ओपन करेंगे जिसे हमें इसमें अपलोड करना है। तो यहाँ पर अभी शो कर रहा है USB device not recognised. अब हम इसको चेक करेंगे तो यहाँ अननोन USB device show कर रहा है। अभी हम इसे क्लोज कर देंगे। अब हम डिवाइस मैनेजर में जाकर फिर से यूनिवर्सल सीरियल केबल को चेक करेंगे। यहाँ अभी ये शो नहीं कर रहा है फिर से, और यह अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम दिखा रहा है। अब हम एक Arduino UNO board लेते हैं, उसे भी हम अपने लैपटॉप या PC से कनेक्ट कर लेते हैं। फिर हम उसी सोर्स कोड को ओपन करते हैं और फिर हम इसे अपलोड कर देते हैं। तो ये अपलोड हो गया है। अब हम इसके IC को निकाल लेंगे और जो हमने Arduino board बनाया था उसकी IC की जगह हम इसकी IC को कनेक्ट कर देंगे। अब हमने इस IC को कनेक्ट कर दिया है। अब हम फिर से इसकी टेस्टिंग करेंगे। अब हम फिर से OTG cable से कनेक्ट करके इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेते हैं। हमने इसमें LED blinking का प्रोग्राम अपलोड किया था, तो अभी ये LED blink कर रही है। अब हम फिर से डिवाइस मैनेजर में जाएंगे और फिर से हम यूनिवर्सल सीरियल केबल को चेक करेंगे। तो यहाँ अभी शो कर रहा है अननोन डिवाइस। अभी इसमें एक एरर दिखा रहा है कोड 43। अब हम इस अननोन डिवाइस को अपडेट करेंगे। फिर हम ब्राउज़र पर जाएंगे, इस let's me pick from a list में जाएंगे और इस मॉडल नंबर को सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर देंगे। तो हमारे पास इस प्रॉब्लम का अभी तो कोई सॉल्यूशन नहीं दिखा रहा है, क्योंकि अभी हमारे पास जो मैन्युफैक्चरिंग डिवाइस है तो उसका हमारे पास अभी कोई ड्राइवर नहीं है। तो हम दूसरे आर्डिनो में प्रोग्राम करके और जो हमने आर्डिनो बनाया था उसमें उस IC को कनेक्ट करके हम उसे यूज कर सकते हैं।